बहुत सही सरकार चल ऐसे ही चलना है। मैं तो कहता हूं कि पता नहीं किसका वेट कर रहे हैं मोदी जी। संविधान और विधान सब भंग कर देना चाहिए। अब तो समय उनको क्राउन पहनने का। मोदी डायनेस्टी, मुगल डायनेस्टी चैप्टर से खत्म हो गया है, तो कोई तो डायनेस्टी पढ़ेंगे हम लोग, मोदी डायनेस्टी। कोई बात नहीं भाई, मोहम्मद गौरी के भी कोई संतान नहीं थी, तो जो कमांडर्स थे वही उसके बच्चे थे, वो कोई मुद्दा थोड़ी है। नया पार्लियामेंट है ही है, महल बन जाएगा, बढ़िया पार्लियामेंट है, सब गाली दे रहे हैं दूसरे को। टोक दिया करो यार, ज्यादा ना बोले, नहीं तो इमरजेंसी लगेगी। हम तो इसे धीरे से गोंडा से बगल में मेरा घर है, नेपाल बॉर्डर है, वहीं निकल लेंगे अपना।
नमस्कार दोस्तों, ये जो वीडियो मैंने आपको दिखाया, आप में से ज़्यादातर लोग शायद इन्हें जानते होंगे। अगर जो नहीं जानते, मैं उन्हें बता देता हूँ कि इनका नाम Avadh Ojha है और ये जो आईएएस एस्पिरेंट्स होते हैं उनको पढ़ाते हैं। हिस्ट्री का सब्जेक्ट जो है इनका खास सब्जेक्ट है, उनको हिस्ट्री के बारे में बताते हैं। तो ये वीडियो इनका पिछले काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया पे चल रहा था, लोग पसंद कर रहे थे, लेकिन आज सिचुएशन इस देश में ऐसी हुई है तो मुझे लगा आज ये ऐप्ट बैठता है इनका वीडियो, इसी वीडियो से आज के वीडियो की शुरुआत की जाए, क्योंकि जो Avadh Ojha ने कहा है इमरजेंसी वाली बात, उसकी झलक आज इस देश ने देखी है। उस वक्त जब देश के पत्रकारों पर पुलिसिया कार्रवाई की गई, कितने तकरीबन 30 पत्रकारी, पत्रकारों पे कार्रवाई की गई। किस लिए? वो इसलिए कि वो सरकार से सवाल पूछते हैं। जिस नाम पे उन पर कार्रवाई की गई है उस नाम पे या उस मुद्दे से मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको लगता है कि कोई फाइनेंशियल गड़बड़ी हुई है तो उसकी जांच होनी चाहिए, ज़रूर होनी चाहिए, लेकिन उस जांच के बहाने आप पत्रकारितों को, पत्रकारों को प्रताड़ित करने का काम करेंगे, ये चीज़ तो इमरजेंसी से भी ज़्यादा बदतर है। इमरजेंसी में कम से कम इंदिरा गांधी ने पत्रकारों को गिरफ्तार किया था या, अ, जो है वो न्यूज़पेपर्स पे बैन किया था, तो कह के बैन किया था। ये तो एक अनकही पत-, अ, इमरजेंसी है जिसका इस्तेमाल आप कर रहे हैं। अरे जिस मालिक से आपको दिक्कत है, जिस पे आपको शक है, आप उसके खिलाफ कार्रवाई कीजिए। उसके संस्थान में काम करने वाले या उस संस्थान से जुड़े कंट्रीब्यूट करने वाले लोगों को गिरफ्तार करके या उन पे कार्रवाई करके आप क्या मैसेज देना चाहते हैं?
दरअसल आपको मालूम है ये सारा मामला है, एक न्यूयॉर्क टाइम्स में खबर छपी थी अगस्त के महीने में शायद, कि जिसमें कहा गया था कि जो newsclick एक वेबसाइट है, newsclick जो एक साइट है, वीडियो भी डलते हैं उसमें, दूसरी चीज़ें भी हैं, उसके जो मालिक या जो उसको चलाते हैं उनका नाम है नेविल रॉय सिंघम, जो फंड करते हैं उस नेटवर्क को, नेविल रॉय सिंघम, और ये यूएस में रहते हैं, यूएस मिलेनियर है नेविल रॉय सिंघम। तो न्यूयॉर्क टाइम्स ने खबर छापी थी कि ये सिंघम लेफ्ट विंग के सोच रखते हैं, तो ये चाइना के कहने पर इस newsclick जैसी संस्थाओं को सपोर्ट करते हैं और इसके उसके ज़रिए भारत में भारत विरोधी प्रोपेगेंडा को प्रमोट करते हैं। ये कहा था न्यूयॉर्क टाइम्स ने। तो कार्रवाई किस पे होनी चाहिए थी? सिंघम पे होनी चाहिए थी नहीं। जिस देश के अखबार ने ये खबर छापी वो तो उसी देश में बैठा है, उस देश की सरकार ने तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं की। इधर खबर छपते ही इस newsclick में काम करने वाले पत्रकारों के खिलाफ गिरफ्तारी का एक मुहिम चला दिया गया था और उसके बाद abhisar sharma हो, चाहे urmilesh हो, चाहे और जितने भी पत्रकार हो, abhisar sharma ने तो बाकायदा अपने चैनल पे वीडियो डाल के पूरी डिटेल दी थी कि मैं प्रोग्राम बेस्ड पे इसके लिए काम करता हूं और मुझे हर प्रोग्राम के इतने पैसे मिलते हैं, पूरी डिटेल दी गई थी। उसके बावजूद आज इन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। urmilesh जैसे सीनियर पत्रकार जिनको चार दशक से ज़्यादा का वक्त हो गया है, जिस urmilesh पत्रकार ने न सिर्फ इंदिरा गांधी की इमरजेंसी कवर की थी, वहाँ से अपना करियर शुरू किया था और आज की इस अघोषित इमरजेंसी दोबारा देख रहे हैं, ऐसे पत्रकार को आपने गिरफ्तार किया है। अब रही बात, चलिए मान लीजिए मैं एग्री इस बात पे भी कर लेता हूं कि आप कहते हैं कि नहीं ये देश विरोधी कार्रवाई हो रही थी, इसीलिए आपने 17 अगस्त 2023 को एफआईआर लॉन्च की और उसको EU UAPA unlawful activity prevention act के तहत, सबसे खतरनाक एक्ट के तहत आपने एफआईआर दर्ज करी, जिसमें बेल भी नहीं मिलती आसानी से, आपने कर ली और आपने अब इनको गिरफ्तार भी कर लिया, इनकी लैपटॉप छीन लिया, मोबाइल छीन लिया, डिटेन किया गया, कार्टूनिस्टों को भी डिटेन किया गया, और तो छोड़िए पत्रकारों को तो छोड़िए। लेकिन अगर जब आप एक अखबार की रिपोर्ट पे इतनी बड़ी कार्रवाई कर सकते हैं तो उसी तरह से उन्हीं देश के, उसी देश के अखबारों ने, the guardian और इकोनॉमिक टाइम्स ने अडानी पर भी तो ऐसी कुछ दिन पहले एक खबरें छापी थी, याद है? अभी एक महीना डेढ़ महीना पहले की बात है ये। तो फिर अडानी पे क्यों नहीं कार्रवाई करती सरकार? अगर अपने खिलाफ आवाज़ उठाने वालों के खिलाफ एक अखबार की रिपोर्ट पे कार्रवाई की जा सकती है तो फिर इस रिपोर्ट के हिसाब से अडानी भी तो देश के खिलाफ काम कर रहे हैं, फिर अडानी पे कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? मेरा सबसे बड़ा सवाल यही है कि ये दोगला व्यवहार क्यों, ये दोहरे मापदंड क्यों? एक पे तो आप अखबार की रिपोर्ट पे कार्रवाई करते हैं, वो भी उन पे जो वहाँ काम करते हैं उन लोगों पे। दूसरा, उसी दूसरे उसी देश के अखबार एक और बड़ा खुलासा करता है, उसके मालिक पे आप कार्रवाई नहीं करते, उसके मालिक तो छोड़िए, उसके चपरासी तक पे कोई कार्रवाई नहीं की गई। ये दोहरे मापदंड क्या दर्शाते हैं? ये दोहरे मापदंड दर्शाते हैं दरअसल इस देश में स्थितियां हाथ से निकल रही हैं, स्थितियां हाथ से निकल रही है, लोकतंत्र के लिए खतरे की घंटी बता रहे हैं। दरअसल लोकतंत्र और तानाशाही के बीच में जो चार चीज़ें खड़ी होती हैं ना, कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका और मीडिया, उसमें से आपने विधायिका और कार्यपालिका को तो पूरी तरह से तोड़ मरोड़ के रख दिया है। न्यायपालिका आपने जहां तक हो सका उसको तोड़ने की कोशिश की, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसा शख्स चीफ जस्टिस की कुर्सी पे बैठ गया जिसको तोड़ पाना आपके बस की बात नहीं हो रही, इसीलिए उसको भी हर चीज़ से बाहर रखने की आप कोशिश कर रहे हैं। यहाँ तक कि चुनाव आयुक्त की नियुक्तियों से भी आपने उसको बाहर कर दिया। उसका डर आपको दिख रहा है, उसको आप तोड़ नहीं पा रहे, उसकी फ्रस्ट्रेशन भी आप पे दिख रही है। लेकिन जो चौथा खंबा है मीडिया का, वो लगातार आपकी गोद पे बैठा रहा, लेकिन जो गोद में नहीं बैठे वो आपके खिलाफ लगातार आवाज़ उठा रहे हैं, आपसे सवाल पूछ रहे हैं। और पहले इन सवालों को कोई सुनने वाला नहीं था, लेकिन हाल के दिनों में जो सरकार से सवाल पूछने वाली आवाज़ें हैं उन्हें इस देश के लोग बहुत तबीयत से सुनने लगे हैं, बहुत सावधानी से सुनने लगे हैं और यही बात सरकार को चुभ रही है। खुद प्रधानमंत्री यूट्यूबर बन गए हैं, लेकिन यूट्यूब पे काम करने वाले इन पत्रकारों को जेल में ठूसने का काम कर रहे हैं। ये क्या दिखाता है? ये आपकी कोई बहादुरी नहीं दिखाता, ये दिखाता है कि आपके अंदर दरअसल कितना डर बैठ चुका है कि आपकी कुर्सी जाने वाली है। जी हाँ, ये डर बैठ चुका है आपके अंदर बुरी तरह से, क्योंकि आपकी लाख कोशिशों के बावजूद आप ना सोशल मीडिया की आवाज़ दबा पा रहे हैं और ना ही आप विपक्ष जो आपके खिलाफ लामबंद हो गया है उसको तोड़ पा रहे हैं, उसकी एकता पे दरार डाल पा रहे हैं। ऊपर से लगातार चुनाव दर चुनाव आपको हार का सामना करना पड़ रहा है और आपके चेहरे को लगातार लोग रिजेक्ट करते आ रहे हैं। गोदी मीडिया का आलम ये हो चुका है कि विपक्षी गठबंधन इंडिया अलायंस चौदह एंकर्स का बहिष्कार करता है तो उसका रत्ती भर भी असर विपक्ष पे नहीं पड़ता, बल्कि विपक्ष विपक्ष को शाबाशी ज़्यादा मिलती है। ये चुभन भी सरकार और गोदी मीडिया दोनों को है। दरअसल इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जो आज का ये कदम है, ये मोदी और गोदी दोनों की हार, बौखलाहट, डर और झुंझुनाहट या झल्लाहट जो भी आप कहें वो दर्शाता है।
दरअसल सरकार को ऐसे चेहरे पसंद ही नहीं जो सवाल पूछते हैं। सरकार को इन चेहरों से सख्त चिढ़ है, बल्कि सरकार को ऐसे चेहरे चाहिए जिनके आगे बोटी डालो तो वो पालतू की तरह आपके गेट पे बंधे रहे और जो आप कहें वही करते रहें। इसीलिए आज ये पालतू मीडिया इतना खुश हो रही है, देखिए किस तरह से अपनी खुशी व्यक्त कर रहे हैं जो इन पत्रकारों पे कार्रवाई हुई है। मैं कहना नहीं चाहता, मैं पढ़ना नहीं चाहता था, लेकिन इनकी सच्चाई बताना भी ज़रूरी है। इसलिए आपके सामने ये जो गोदी मीडिया के जो पालतू पत्रकार हैं ये क्या लिख रहे हैं देखिए। सुशांत सिन्हा, जिनके चैनल को, जिनके शो को बायकॉट किया इंडिया ने, लिखते हैं चिंदी मीडिया के कुछ लोगों के यहाँ छापे पड़े हैं, जांच हो रही है, चीन की गोद में बैठी गोदी मीडिया होने के आरोप के क्या-क्या सबूत मिलते हैं। newsclick पर तो खुद न्यूयॉर्क टाइम्स सारा न्यूयॉर्क टाइम्स सारा खुलासा कर चुका है। ये कहना है चिंदी मीडिया, हमें सोशल मीडिया को ये चिंदी मीडिया कहते हैं। और इस पे एक और इनकी भी बड़ी आपा, जिनको सोशल मीडिया पे कई नामों से ट्रोल किया जाता है, वो लिखती हैं रूबिका लियाकत जी, सुशांत चीन के हिसाब से ये चलें और इनके हिसाब से सिस्टम, बरसों से देख रहे हैं इनकी नकली पत्रकारिता, खुशकिस्मती है कि इनका वाला पत्रकारिता सर्टिफिकेट हमें नहीं मिला। हे भगवान, यही सुनना बाकी रह गया था। चार दशक, साढ़े चार दशक के उर्मिलेश को अपने आप से कंपेयर कर रही है ये रूबिका लियाकत, सोचने वाली बात है। उर्मिलेश ने कितनी किताबें लिखी हैं, कितने अखबारों के संपादक रहे हैं वो, और कैसे कैसे उन्होंने कितने इंटरव्यू किए। शायद रूबिका लियाकत अगर उन्हें गूगल कर लेना तो आधी तो शर्म से वहीं मर जाएं। और रूबिका लियाकत क्या पूछती हैं, सबसे बड़ा आज तक का इंटरव्यू रूबिका लियाकत का, कहती हैं प्रधानमंत्री जी आप थकते क्यों नहीं हैं, आप कौन सा टॉनिक लेते हैं। अभी हाल ही में उसी से चार कदम आगे बढ़ने की कोशिश की, जब एक पूरा ड्रामा नौटंकी करके दिखा रही कि प्रधानमंत्री ने दरअसल मंदिर में खाली लिफाफा नहीं नोट डाले थे। इसको कहते हैं पत्रकार इनके हिसाब से। और ऐसा सर्टिफिकेट भगवान का बहुत बहुत शुक्र है कि हम लोगों को नहीं मिला। रूबिका जी, मैं भी बहुत खुश हूँ कि आप वाली पत्रकारिता का सर्टिफिकेट हमें नहीं मिला। अरे जिस वक्त आप रोटी को तोती बोलती थी ना, इनमें से जो आज जिन पे कार्रवाई हुई, इनमें से आधे से ज़्यादा पत्रकार तब से लेकर पत्रकारिता कर रहे हैं और तीखी पत्रकारिता करते हैं, सवाल पूछते हैं, तीखे सवाल पूछते हैं सरकार से, वो पत्रकारिता करती हैं। आप कहती हैं कि शुक्र है ऐसे पत्रकारिता, हमें ऐसा सर्टिफिकेट नहीं मिला, शर्म आनी चाहिए इनको ऐसे बोलने के। लेकिन गलती इनकी भी नहीं है ना, जब कोई आदमी पालतू बन जाता है, जब रीढ़ की हड्डी शरीर में बचती नहीं है तो आदमी लेटेगा ही ना। अब उसके उल्टा लिटाओ सीधा लिटाओ, लेकिन लेटना है उसने, तो इनकी भी कोई गलती नहीं। लेकिन मैं इनको एक चीज़ कहना चाहता हूँ, एक शेर है नवाज देवबंदी जी का, आपने बहुत बार सुना होगा।
इस सरकार में तो खास करके पिछले एक साल में बहुत बार आपने ये शेर सुना होगा, लेकिन मैं रूबिका जी और सुशांत जैसे लोगों को ये शेर सुनाना चाहता हूँ ताकि थोड़ी सी उन्हें आंख खुले। देवबंदी जी कहते हैं, जलते घर को देखने वालों फूस का छप्पर आपका है। जलते घर को देखने वालों फूस का छप्पर आपका है। आग के पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका है। आग के पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका है। उसके कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया। उसके कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया। मेरे कत्ल पे आप भी चुप हैं, अगला नंबर आपका है, अगला नंबर आपका है। अब अगर इसको लाइन दर लाइन में कहूँ ना तो बताता हूँ, कहते हैं ना जलते घर को देखने वालों फूस का छप्पर आपका भी है। इन ये तो सबसे बड़े फूस के छप्पर के नीचे रह रहे हैं। सिर्फ पाँच छः महीने का खेल बचा है। अगर इस छः महीने में खेल पलट गया छः महीने बाद, तो इनके घर को तो आग लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, हवा के झोंके में उड़ जाएंगे ये। इसीलिए आखिरी लाइन ज़रा इनको ध्यान से सुननी चाहिए कि मेरे कत्ल पे आप भी चुप हैं, अगला नंबर आपका है, आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। और मैं कभी ये नहीं चाहता कि बदले पत्रकारों के साथ बदला लिया जाए, राजनीतिक पार्टियां बदले की कार्रवाई करें, कभी नहीं, क्योंकि पत्रकारों का काम है अपना काम करना। लेकिन जब पत्रकार ना होकर चाटुकार, चरण चुंबक या जो इनको नाम ले ले ऐसे बन जाए, तो मैं भी सपोर्ट करूंगा कि अगर सरकार बदली तो इन लोगों के भी सारे काले चिट्ठे खोले जाने चाहिए कि दरअसल सरकार की जो इतनी चरण पादुका पकड़ के हर वक्त बैठे रहते हैं ये, इन्हें इसके एवज में मिलता क्या है, इसकी जांच होना बहुत ज़रूरी है। और जो दोषी पाए गए उन्हें भी यूएपीए के तहत ही उन पर भी केस दर्ज होना चाहिए। कोई भी जो विपक्षी गठबंधन इंडिया अलायंस है, मेरी उनसे मांग है कि अगर आपकी सरकार बनती है तो आपके एजेंडे में ये चीज़ भी सबसे ऊपर होनी चाहिए कि जितने ये जहरीले एंकर्स हैं, जितने ये जहरीले पत्रकार हैं, इनकी एक सूची तैयार होनी चाहिए और उनके खिलाफ भी उसी तरह से कार्रवाइयाँ होनी चाहिए जैसे इस वक्त सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले पे हो रही है। लेकिन इस तरह द्वेषपूर्ण तरीके से नहीं, बाकायदा पुख्ता सबूत के साथ पहले ये जांच की जाए कि इस जो मोदी भक्ति है इसके एवज में इन्हें क्या-क्या मिला। अगर सबूत मिलता है तो इन पे कार्रवाई होनी चाहिए। बड़े इत्तेफाक की बात है, देखिए आज उर्मिलेश जी को पुलिस ने गिरफ्तार किया और उर्मिलेश जी को आज ही rahul gandhi पे लिखी एक किताब के कार्यक्रम, विमोचन कार्यक्रम में हिस्सा लेना था, वहाँ बोलना था, उन्हें स्पीकर थे, किताब rahul gandhi पे थी। देखिए कल ही 2 अक्टूबर गया है, महात्मा गांधी की पुण्यतिथि, और आज इस देश में महात्मा गांधी की उस मेहनत को किस तरह से चूर चूर किया जा रहा है, इसका एग्जाम्पल आपने देख लिया। लेकिन गोदी मीडिया का मैंने आपको कहानी सुनाई, मोदी जो मोदी जी जो हैं, मोदी सरकार, इसमें किस कदर हार का डर बैठ गया है दिल में। मैं बता रहा हूँ, ये नहीं है सिर्फ कि चुनाव हार जाएंगे हम, ये अब तो दिल में बाकायदा डर बैठ गया है प्रधानमंत्री जी को कि उनकी कुर्सी जाने वाली। उन्हें ये डर, मैं कई दिनों से बात कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री को ये डर नहीं है कि बीजेपी हार जाएगी या बीजेपी जीत जाएगी, उन्हें ये डर है कि उनकी कुर्सी चली जाएगी। सरकार चाहे बीजेपी की आ जाए, लेकिन प्रधानमंत्री को लग रहा है कि उनकी कुर्सी चली जाएगी। अब तो कुछ करना ही पड़ेगा, क्योंकि जिस दिन प्रधानमंत्री जी कुर्सी से हटे, आप समझ जाइए उसके आगे का खेल क्या होगा, क्योंकि जो किया है वो तो भरना ही पड़ेगा, जैसी करनी वैसी भरनी कहते हैं। बौखलाहट की वजह भी है, बौखलाहट की वजह ये शख्स सबसे ज़्यादा है। ये शख्स ना जाने क्या क्या कर रहा है, ये शख्स ना जाने कैसे कैसे हरकतें कर रहा है कि मोदी जी को दिन रात चैन नहीं, दिन रात rahul gandhi rahul gandhi rahul gandhi दिखते हैं। ये शख्स कल पंजाब में जाता है, गोल्डन टेम्पल जिसको कहते हैं, स्वर्ण मंदिर कहते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं एक चीज़, मैं हिमाचल का रहने वाला हूं, हिमाचल पंजाब का एक पुराना पार्ट था और इससे भी बड़ी बात, मैंने पंजाब में 12 साल काम किया है देश के नंबर 1 चैनल के लिए। पंजाब के लोग कभी आपको मिले, पंजाब के लोगों से आप मिलें, खासकर सिखों से मिले, तो ना आप गोल्डन टेम्पल कहिएगा ना आप स्वर्ण मंदिर कहिएगा, उनको थोड़ा सा बुरा लगता है। जब भी आप गोल्डन टेम्पल की बात करो तो हमेशा दरबार साहब कह के पुकारा कीजिए आप, ये याद रखिएगा। कोई भी सिख आपको मिले, खास करके पंजाब में रहने वाला, तो दरबार साहब कहिएगा। वो दरबार साहब रिस्पेक्टफुल मानते हैं, ना उन्हें स्वर्ण मंदिर अच्छा लगता है ना गोल्डन टेम्पल अच्छा लगता है, दरबार साहब। तो कल rahul gandhi दरबार साहब में गए और जो एक आम सिख जिस तरह से सेवा करता ना, वहाँ पर जाके जूठे बर्तन मांजता है, लोगों को खाना देता है, खाना बनाता है, जूते साफ करते हैं, जो सेवा जो हर सिख, ऐसा नहीं है कि कोई कोई करता, हर सिख करता वहाँ, चाहे वो अरबोपति खरबोपति सिख हो चाहे गरीब सिख हो, ये सेवा हर कोई करता है वहाँ पर। और सिख कम्युनिटी की खासियत और है, बताऊँ मैं आपको, कि ज़्यादातर सिख कम्युनिटी गुप्त दान करते हैं, अपने एक कमाई का एक हिस्सा दान करते हैं, वो उसका जिक्र नहीं करते, कभी वो पर्ची नहीं मांगते उसकी कि मुझे इनकम टैक्स रिपेड मिलेगा। तो इस तरह का माहौल रहता है गोल्डन टेम्पल में और ये शख्स वहाँ जाके सेवा कर रहा है। और फ्रस्ट्रेशन देखिए, उनकी सेवा पे कभी इन्हीं के दरवाजे पे खड़ा रहने वाला दरबान असम का मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा क्या लिखता है कि जिस शख्स की दादी ने, दादी जो है वो दरबार साहब पे गोलियां बरसाती हैं और पोता वहां जाके सेवा करता है, क्या बेशर्मी की बात है। कुछ इस तरह की लैंग्वेज उन्होंने इस्तेमाल की थी, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। देखिए, grandmother spread bullets and grand grand child is doing seva, this is called मोहब्बत की दुकान। जी हाँ, ये मोहब्बत की दुकान से ही दरअसल ये सब परेशान है, बल्कि उन्हें तो ये कहना चाहिए था कि जिस शख्स की दादी को गोलियों से भून दिया गया, पोता उन्हीं के दरबार साहब में जाकर उनकी सेवा कर रहा है। जिस कौम ने इनकी दादी को छीना था, पोता उसी कौम से प्यार मोहब्बत, उस कौम के बीच में मोहब्बत की दुकान खोल रहा है। इसकी तारीफ करने के बजाय जहर उगल रहे। जहर इसलिए उगल रहे हैं क्योंकि ये शख्स आए दिन सबको परेशान कर रखा, पूरी बीजेपी को परेशान कर रखा है। अब तो जो मुद्दा उठाता है वही बाद में सही निकलता है। आप शुरू से ले लीजिए, कोरोना से लेके अब तक लेटेस्ट अदानी निकला, उसके बाद लेटेस्ट ये कहते हैं कि ओबीसी की परसेंटेज के हिसाब से जो है रिप्रेजेंटेशन नहीं है ओबीसी को। और अब कल बिहार सरकार ने आंकड़े जारी किए तो इसकी बात पे और मोहर लग गई। ये तो फिर भी 40, 45, 50 परसेंट ओबीसी कह रहे थे, उसमें तो तिरसठ परसेंट ओबीसी निकल गए, जिसने 2024 की पूरी की पूरी गेम ही पलट दी। और प्रधानमंत्री क्या कह रहे हैं? प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि कल से कांग्रेस ने एक अलग राग अलापना शुरू कर दिया है। ये कहते हैं जितनी आबादी उतना हक। मैं कहता हूं इस देश में अगर सबसे बड़ी कोई आबादी है तो वो गरीब है। जी हाँ, गरीब है, लेकिन आपने साढ़े नौ साल में उनके लिए किया क्या? ये कम से कम हक की बात तो कर रहे हैं। आपने किया क्या साढ़े नौ साल में? साढ़े नौ साल में आज तक पाँच किलो फ्री राशन पे जिंदा रखे हुए हैं लोग आपने। गरीबी रेखा उसको कहते हैं, किया कुछ नहीं, बस मुफ्त में राशन बांटते रहो। अब आपको मालूम है कि मुफ्त राशन वाले भी आपसे चिटकने लगे हैं, इसलिए कभी आप इधर हाथ मार रहे हैं, कभी उधर हाथ मार रहे हैं। तो rahul gandhi की आवाज़ नहीं दबा पा रहे, इंडिया अलायंस की आवाज़ नहीं दबा पा रहे, तो इनकी आवाज़ को सोशल मीडिया पे दिखाने का जो काम करते हैं पत्रकार, हम जैसे भी, हमारा नंबर भी आएगा, हमें मालूम है कि ये तो आज भी शुरुआत है, शायद अगले पाँच छः महीने में हम जैसे उनका सबका नंबर आएगा। तो ऐसी आवाज़ को दबाने की कोशिश की जा रही है, ये और कुछ नहीं है प्रधानमंत्री जी। ये हार का डर है, बौखलाहट है, और ये आज की जनता भारत की ये सब चीज़ें समझ रही है। अब लारे लप्पे वाला जुमलों वाला ज़माना चला गया। जादूगर जादू दिखाता है, लेकिन एक ही जादू बार बार उसका भी नहीं चलता। एक शो लोग देखते हैं, घर जाते हैं, हंसते हैं, बात करते हैं, बार बार उस शो को देखने कोई नहीं आता। इसलिए आपके शो का भी टाइम अब मुझे लगता है ख़त्म हो चुका है। अब परफॉर्मेंस करने के बजाय शायद गुजरात जाने का वक्त आ चुका है। अभी कोई और आपकी जगह पर बैठने के लिए तैयार है। नमस्कार।